जय हिंद, मैं हूं हसन खान और आप देख रहे हैं cncctv news.
फिलहाल पूरा देश और देश का हर राज्य कोरोना की महामारी से जूझ रहा है। वहीं गुजरात राज्य में भी कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले कई दिनों से लॉकडाउन लागू है, धंधे रोजगार बंद है। आर्थिक रूप से प्रजा की हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही है। कई हालाकी से लोग गुजर रहे हैं, दाना पानी तक के लाले पड़ रहे हैं। वहीं सरकार और प्रशासन का रवैया जैसे बदल रहा है। फिलहाल राज्य में लॉकडाउन लागू है। वहीं सरकार द्वारा नीति नियमों का घोषणा पत्र जारी किया गया है। कई इलाकों को जोन के अनुसार बांटा गया है और इसी के अनुसार घोषणा पत्र बनाए गए हैं। गुजरात के पाटन में जब दिन के दौरान बाइक सवार को सिंगल सवारी जाने की छूट है, रोज़मर्रा और ज़रूरत की चीज़ें लाने के लिए जब बाइक सवार सुबह निकलते हैं या फिर जब कार में ड्राइवर के साथ दो लोगों की परमिशन दी गई है और इसके साथ ज़रूरी चीज़ें और सामान लाने के लिए लोग बाहर सुबह जब निकलते हैं तो सिंगल सवारी होने के बावजूद, नीति नियमों के पालन के बावजूद भी इनके पास से पाँच सौ रुपये का जुर्माना वसूल किया जाता है। एक तरफ पूरे देश और राज्य में पुलिस प्रशासन के कार्य की प्रशंसा हो रही है तो दूसरी तरफ पाटन शहर में जैसे पुलिस प्रशासन ने अपना रवैया बदला है। अब क्या पुलिस प्रशासन खुद ही यहाँ पर पहले से आर्थिक नुकसान झेल रहे स्थानीय प्रजा को पामाल करने में लगा है या फिर सरकार द्वारा ऐसा कोई टारगेट दिया गया है? कई सवाल प्रशासन और सरकार पर खड़े होते हैं। जब प्रजा मुश्किल भरे दौर से गुजर रही है, ऐसे में इस तरह नियमों के पालन के बावजूद भी जुर्माना प्रजा को भरना पड़ रहा है। पाटन शहर में पुलिस प्रशासन द्वारा अपनाया गया यह रवैया कई सवाल खड़े करता है। क्या ऐसे में बिना कसूर प्रजा को लूटना हितावह है या फिर जुर्माना वसूलने के लिए सरकार ने इन्हें कोई टारगेट दिया है कि सुबह जरूरी चीज़ें लेने जा रहे सिंगल बाइक सवार को या फिर काम में जा रहे लोगों को नियम का पालन करते होने के बावजूद भी जुर्माना भरने के लिए मजबूर किया जाता है। एक तरफ पुलिस के कार्य की भरपूर प्रशंसा की जा रही है तो दूसरी तरफ यह बात यही सवाल उठाती है कि प्रशासन यह निर्णय खुद ले रहा है, फिर जिला प्रशासन या फिर राज्य सरकार द्वारा ऐसा कोई टारगेट दिया जा रहा है। एक तरफ प्रजा आर्थिक रूप से खाली होती जा रही है, ऐसे में पाटन शहर के लोगों की मुश्किलें और बढ़ी है। देखना यह है कि जिला प्रशासन इस बात को नज़र पर लेता है या नहीं। क्या स्थानीय पुलिस प्रशासन पहले से बेहाल इस प्रजा पर तरस खाएगा? इन्हें और कितनी मुश्किलें झेलनी है, यह तो आने वाला वक्त बताएगा।
अगर आपके आसपास है कोई समस्या, घटित हो रही है कोई घटना या फिर वारदात, आपकी समस्या को प्रशासन द्वारा अनसुना किया जा रहा है तो हम आपकी आवाज़ को प्रजा और प्रशासन तक पहुंचाएंगे। आप हमारे C N C C T V news के मैनेजिंग डायरेक्टर और crime and corruption control association Gujarat president Shriman Kalpesh Acharya ji का संपर्क कर सकते हैं। संपर्क नंबर है नौ नौ शून्य चार एक तीन नौ छः दो शून्य। संपर्क नंबर आपकी स्क्रीन पर भी मौजूद है। घर में रहे, सुरक्षित रहे। जय हिंद।
हमारे YouTube channel C N C C T V news को सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन ताकि हमारी खबरें सबसे पहले पहुंचे आप तक।